Hello student, today we are going to start nine Hats Mathematics Integrated Coursebook 2, chapter number 6, lecture number 1. Chapter number 6 which is a fractions. ठीक है, हम फ्रैक्शंस के बारे में अब देखेंगे। इस चैप्टर में पूरे हमें फ्रैक्शन देखने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो वही डाउट होगा कि फ्रैक्शन होता क्या है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको वही बता देता हूँ फ्रैक्शन का मीनिंग क्या है। ठीक है, देखो फ्रैक्शन का सिंपल मीनिंग है कि हम कोई भी चीज़ है, ठीक है, कोई भी चीज़ है उसके दो पार्ट करते हैं। ठीक है, कितने पार्ट किए, दो इक्वल पार्ट्स मैंने कर दिए। ठीक है, तो उसका क्या मीनिंग हुआ कि मैंने एक चीज़ के दो पार्ट किए। ठीक है, तो पूरी ऊपर एक आएगा और नीचे जो ये लाइन है ना उसको हम डिवीजन कहते हैं। ये लाइन है ना पूरा, उसको डिवीजन कहते हैं। ठीक है, और नीचे क्या आएगा, दो। ठीक है, तो इसका क्या मीनिंग हुआ, हमने दो पार्ट्स किए किसके, एक चीज़ के, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, हाफ पार्ट। क्या कहते हैं, one one by two mean meaning half part कहते हैं। ठीक है, one half two means half कहते हैं उसको। अब देखो लाइक ये आपके यहाँ पे पिज्जे का हमें एग्जांपल दिया हो। ठीक है, what are the fraction. Suppose मेरे पास एक पूरा पिज्ज़ा था, मैंने क्या किया, दो उसके पार्ट कर दिए, एक उस, एक इसका और एक इसका। ठीक है, क्योंकि हमें जब ईटिंग करते हैं तो हम पार्ट करते हैं ना, इक्वल पार्ट्स में बढ़ जाता है। ठीक है, तो वो क्या हुआ, हमारा फ्रैक्शन हुआ कि वन हाफ पार्ट और वन हाफ पार्ट इधर, हाफ पार्ट इधर और हाफ पार्ट इधर, तो दोनों हाफ बन के टोटल कितना बनता है, एक पूरा बनता है। ठीक है, तो ये वन हाफ होता है ना, ये हाफ होता है, वो हमारा क्या हुआ, फ्रैक्शन हो गया। These parts of और pieces of one whole are called a fraction. ठीक है, इसे हम कहते हैं फ्रैक्शन। अब फ्रैक्शन के बारे में हम आगे देखते हैं। अब देखो एक्सरसाइज नंबर 6.1 स्टूडेंट क्या है उसमें एक question, look at the image and write the fraction. हमें क्या करना है, फ्रैक्शन लिखना है। ठीक है, अब देखो जब भी हमें पूरे का पूरा फिगर जो भी दिया हो वो कलर कर दिया है तो उसको हम बोलते हैं वॉल फिगर। ठीक है, वॉल यानी कि पूरे का पूरा फिगर। जब भी हमें पार्ट्स दिए है, यहाँ पे कितने पार्ट्स है देखो, एक दो तीन चार, टोटल पार्ट्स कितने हैं, फोर। उसमें से कलर कितने में डिफरेंट है, वन में, तो वन, इसको बोलते हैं वन फोर्थ। क्या बोलते हैं इसको, वन फोर्थ। ठीक है, ये देखो एक पूरी फिगर है, उसके मैंने हाफ पार्ट कर दिए, इक्वल पार्ट, जैसे हमने आगे देखा था वो पिज्जा वाला क्वेश्चन, तो ये इसको हमने क्या बोला था, हाफ पार्ट। ठीक है, तो ये क्या हुआ हमारा हाफ, और इसको फ्रैक्शन में कैसे लिखते हैं, वन बाय टू। देन यहाँ पर देखो कितने पार्ट्स है टोटल, तीन, तो नीचे तीन आएगा और ऊपर कितने आएंगे, कितने में डिफरेंट कलर है, वन में, तो ऊपर वन आएगा, तो इसको बोलते हैं सॉरी टू में, टू में डिफरेंट कलर है, इसको बोलते हैं टू थर्ड, ठीक है। नीचे टोटल आएगा आपका और ऊपर कलर वाला पार्ट आएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो क्या है, फोर पार्ट्स है, कितने पार्ट्स है, फोर आपके पास पार्ट्स है, इसमें कलर कितने में है, दो में, तो ये क्या हुआ हमारा टू फोर्थ, क्या हुआ हमारा टू फोर्थ। ये हमने फ्रैक्शन में लिखा है और ये हमने वर्ड्स में लिखा है, ठीक है। यहाँ पर पूरे का पूरा फिगर एक ही कलर से बना है तो इसको क्या कहते हैं, वॉल, ठीक है। एक ही कलर फिलअप कर दिया हो तो उसको क्या कहते हैं, वॉल कहते हैं, ठीक है, यानी कि पूरा फिगर। और अब ये ध्यान रख लो, ऊपर जो भी नंबर है लाइक टू और फोर, तो ऊपर जो भी नंबर है इसको हम बोलते हैं न्यूमरेटर, क्या बोलते हैं उसको, न्यूमरेटर। और नीचे जो भी नंबर है उसको हम बोलते हैं डिनोमिनेटर। हम क्या बोलते हैं, डिनोमिनेटर। अगर आपको कोई पूछे थ्री अपॉन फाइव, इसको अपन भी थ्री अपॉन फाइव भी बोल सकते हैं, थ्री बाय फाइव ऐसे भी बोल सकते हैं, और थ्री डिवाइड फाइव ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो कई तरह से हम बोल सकते हैं। सिंपल हम क्या बोलते हैं, थ्री अपॉन फाइव ऐसा बोल सकते हैं। तो थ्री अपॉन फाइव उसका क्या मीनिंग हुआ, इसमें मैं आपको बोलूँ कि न्यूमरेटर आप लिखो तो न्यूमरेटर क्या आएगा, ऊपर वाला, तो थ्री, और डिनोमीटर, डिनोमीटर क्या आएगा, नीचे वाला, यानी कि फाइव, ठीक है। और इसी को हम बोले कि इसको फ्रैक्शन में लिखो तो न्यूमरेटर ऊपर आएगा और डिनोमीटर नीचे आएगा, तो इसका ऐसे हुआ, ठीक है। ये दोनों सेम ही चीज़ है, लेकिन आपको याद रखनी होगी, एग्जाम में आपको कुछ भी पूछ सकते हैं। देन क्वेश्चन नंबर बी देखो, उसमें क्या है, colour the following as a given. हमें क्या कलर करना है, कलर करना है, ठीक है। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना होगा, ये देखो मैंने आपको बताया नीचे क्या था टोटल फोर, तो इसका क्या मीनिंग हुआ कि नीचे आपकी टोटल फिगर कितनी होगी, फोर। यहाँ पर देखो ये बॉक्सेस आपको दिया हुआ, ठीक है, दिया है, इसमें से फोर फिगर करनी है, कितनी, फोर। तो इक्वल पार्ट्स करने होंगे, तो इक्वल पार्ट्स करने के लिए आप क्या लोगे, अपनी पेंसिल ले लो और एक स्केल ले लो। क्या लो, अपनी एक पेंसिल ले लो और क्या ले लो, अपनी एक स्केल ले लो, क्योंकि स्केल और पेंसिल से ही हम इक्वल पार्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो किसे करेंगे, ये देखो यहाँ से यहाँ तक हमें नाप लेना है, ठीक है। कितना है, सपोज हमारे पास, मेरे पास जीरो से स्टार्ट किया, कहाँ तक है, ट्वेंटी सिक्स तक, ठीक है। ये तीन के बाद सिक्स लाइन मेरे पास है, तो यानी कितनी हुई, ट्वेंटी सिक्स लाइन हुई, sorry thirty six, thirty six line मेरी हो गई, ठीक है। तो थर्टी सिक्स को हमें क्या करना है, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो क्या करना पड़ेगा, दो से डिवाइड कर दो, इक्वल पार्ट्स यानी दो से डिवाइड कर दो, तो कितना होगा, अठारह, ठीक है। तो अठारह लाइन पर हमें एक पॉइंट कर दो, यहाँ पर भी पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, तो यहाँ पर मैंने एक पॉइंट कर दिया, ठीक है। सेम मैंने वहाँ पर भी माप ले लिया। यहाँ पर क्या था, यहाँ पर कितनी हुई अट्ठाईस, ठीक है, यहाँ पर कितनी हुई अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। देखो फाइव के बाद एट पे यहाँ पर रुक रही, तो ट्वेंटी एट हुई, तो ट्वेंटी एट को दो से डिवाइड करो तो कितना आएगा फोर्टीन, ठीक है। डिवीजन भी आगे मैंने करवाया है, तो यहाँ पर फोर्टीन लाइन पे क्या कर दो, एक पॉइंट कर दो, तो इक्वल पार्ट्स हो जाएंगे दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह, ठीक है। यहाँ पर फोर्टीन पे एक लाइन डॉट कर दो मैंने, ठीक है, डॉट कर दिया। अब सिंपल ड्रॉ कर दो, जहाँ पर पॉइंट किया ना वहाँ से ड्रॉ कर दो और आपकी इक्वल पार्ट्स कंप्लीट, ठीक है, ठीक है, ये आपका इक्वल पार्ट्स दोनों कंप्लीट हुए। वैसे ही आपको सभी करने, आप वैसे भी कर सकते हो डायरेक्ट भी, लेकिन आपको इक्वल पार्ट्स दिखने चाहिए, ठीक है। डायरेक्ट भी आप कर सकते हो लेकिन आपको इक्वल पार्ट्स दिखने चाहिए। तो चार में से हमें कलर कितने में करना है, दो में से, तो एक यहाँ पे कलर कर दो आपका कोई भी हो, और यहाँ पे कर दो, इन दोनों बॉक्सेस में कलर कर दो कोई भी, ठीक है, लाइक this. Colour यानी कि आपको कलर से करना है, ठीक है, ऐसे पेंसिल से मत करना। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ किसमें, इसमें और इसमें आपका फेवरेट कलर कर दो दोनों में। ये दोनों ब्लैंक हुए क्योंकि फोर में से हमें दो में ही कलर करना है, तो दोनों में टिक किया ना वो कर दो। अब देखो यहाँ पे तीन में से एक में करना है, तो तीन पार्ट्स पहले इक्वल बना दो, तो इक्वल तीन, तीन पार्ट्स बनाना, तो क्या करना होगा मुझे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे नाप लेना होगा को भी, मैं यहाँ पे ऐसे ले लेता हूँ, अच्छा लगेगा। जीरो से स्टार्ट किया, कितना आया ट्वेंटी सेवन, कितना आया twenty seven, so thirty seven, ठीक है, थर्टी सेवन। इसको कितने पार्ट्स करने हैं, तीन पार्ट्स, तो तीन ने डिवाइड कर दो, थ्री वन जा थ्री, जीरो सेवन है, और थ्री टू जा सिक्स, वन बचा, तो कितनी बारह लाइन हुई, ठीक है। तो बारह लाइन पे एक पॉइंट कर दो, कर दिया मैंने, फिर से बारह लाइन पे पॉइंट कर दो, वो भी कर दिया, ठीक है। और पॉइंट किया है वहाँ से लाइन ड्रॉ कर दो लाइक this, ठीक है। तो इक्वल पार्ट्स आपको कम्प्लीटली मिल जाएंगे। अगर आप ऐसे ही करोगे ना, डायरेक्ट करोगे ना, तो इक्वल पार्ट्स आपको नहीं मिलेंगे। तो इसमें से वन में ही कलर करना है, तो बीच वाले में कर दो, दो बाकी रहने दो, अच्छा लगेगा। इसमें तीन में से दो में ही करना है, ठीक है। टोटल पार्ट्स कितने हैं हमारे पास, तीन है, ठीक है। कितने पार्ट्स हैं हमारे पास, तीन पार्ट्स हैं। तो तीन पार्ट्स में भी सेम बारह बारह का, क्योंकि दोनों सेम ही फिगर है, ठीक है। तो बारह पे एक मैंने डॉट किया, फिर एक बारह पे डॉट किया, अब लाइन कर दो, ठीक है, ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी। अब किसमें दो में करना है ना, तो दो में कलर कर दो, क्योंकि नीचे जो आएगा ना वो हमारा क्या होगा, टोटल पार्ट्स। तो वन फिगर के तीन पार्ट्स हुए, उसमें से ऊपर कितने हैं दो, तो इस दो में हम कलर कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखो दो में से दो में, ठीक है, दो में से कितने में, दो में, तो इसके दो पार्ट्स कर दो। टोटल कितनी थी हमारे पास, थर्टी एट थी ना, थर्टी एट का हमें इक्वल पार्ट्स करना है, तो कितने आएंगे नाइनटीन, तो नाइनटीन, नाइनटीन पे क्या कर दो, पॉइंट कर दो, ठीक है। तो ये हमारा इक्वल पार्ट्स हो जाएगा, ठीक है। दो पार्ट्स है और दो में कलर करना है, तो पूरे का पूरा कलर करना है, ठीक है। कलर आपको जो भी फेवरेट हो आपका वो कलर कर सकते हो, ठीक है। अब देखो फ्रैक्शन को हमें क्या करना है, six point six, six point two देखो, given the below is a rectangular piece of paper, ठीक है। हमें क्या करना है, draw a line to divide this paper according to the number given, write the fraction. हमें क्या करना है, एक पेपर दिया हुआ है, ठीक है, उसको क्या करना है, पीस करने हैं, उसके टुकड़े कर देने हैं, पीस यानी कि टुकड़े करने हैं, ठीक है। रेक्टेंगुलर है हमारे पास। Draw a line to divide the paper according to the number given, हमें लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है, लाइन ड्रॉ कर दी और राइट the fraction, और फ्रैक्शन भी लिखना है, ठीक है। अब सिंपल इसकी मेथड कुछ भी नहीं है, देखो हमें क्या करना है, जितने भी नंबर दिए हैं ना उतने पार्ट्स करने हैं, ठीक है, उतने पार्ट्स करने हैं। कितने नंबर पाँच दिए हैं तो वन टू थ्री फोर फाइव करने हैं, और ऊपर क्या लिखना है वन, क्योंकि वन बाय फाइव यानी फाइव का पार्ट हुआ, ठीक है, ये फाइव का वन बाय फिफ्थ पार्ट हुआ, ये भी वन बाय फिफ्थ, ये भी वन बाय फिफ्थ, ये भी वन बाय फिफ्थ और ये भी वन बाय फिफ्थ, ठीक है। यहाँ पर कितने हैं, डिवाइड बाय सिक्स, ठीक है, तो एक ही नंबर को सिक्स से डिवाइड करना, तो कितनी बार, छः बार आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। देन तीन है तो क्या करो, तीन बार लिख दो, क्या करो, तीन बार लिख दो, लेकिन क्या करना, one upon three, one one three और वन अपन थ्री। नाइन है तो कितने पार्ट्स करने हैं, नाइन पार्ट्स करने हैं, फोर है तो फोर पार्ट्स करने हैं और सेवन है तो सेवन पार्ट्स करने हैं। क्यों, क्योंकि सिंपल उसका मीनिंग ये है कि वन हाफ वन हाफ बन के एक पूरा होता है, ठीक है। तो वैसे ही सेम तीन तीन तीन, ये तीनों हाफ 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 आप गिन लो तो तीन बार इस तीनों को मैं कंबाइन कर दूंगा तो हमें पूरा मिल जाएगा तीन, ठीक है, पूरा क्या मिल जाएगा तीन। अब देखो six point six point two हमारा खत्म हुआ। मैंने आपको बता दिया था ऊपर वाले को हम बोलते थे न्यूमरेटर, नीचे वाले को बोलते थे डिनोमिनेटर, ठीक है। ये हमारा एक क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पर सामने सिक्स पॉइंट थ्री आपको दिया हुआ है, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर आपको बता दिया, जो भी उसको बनता है वो पूरा फ्रैक्शन होता है।
देन अब देखो क्या है एक्सरसाइज 6.3, जो भी टोटल पार्ट्स गिन लो, कितने पार्ट्स है यहाँ पे देखो, 2 4 6 और 8 पार्ट्स है, उसमें से कितने में कलर है, 2 में। जितने पार्ट्स हो उतने नीचे लिखने के हैं। कितने पार्ट्स थे हमारे पास, 8, तो नीचे लिख दो, ऊपर, ऊपर कितने में कलर है, 2 में, तो ऊपर 2, तो दो टू बाई एट है तो यहाँ पे रहा, तो यहाँ पे ज्वाइन कर दो। यहाँ पर देखो 1 2 3 4 5 6, तो 6 पार्ट्स है, उसमें कितने कलर है, 2, टू बाई सिक्स, तो टू बाई सिक्स। यहाँ पर देखो 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 है, कलर कितने में है, 1 में, तो वन बाई सिक्स आंसर है यहाँ, यहाँ पे। और लास्ट वाला ऐसे भी 7 है वो नीचे आएगा, 4 यहाँ पे कलर है तो 4 आएगा, ठीक है। ये हमारा 6.3 खत्म हुआ। तीनों के तीनों एक्सरसाइज आपको फेयरबुक में भी लिखने हैं, ठीक है। ये भी आपको लिखना है, फ्रैक्शन किसको कहते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, तीनों के तीनों लिखने हैं। और लास्ट वाले में जो भी है, what do you think blank helps make a whole number. Halves mean यानी हाफ, कितने हाफ होल नंबर हो, मतलब होल पूरा बनाते हैं, ठीक है। सिंपल देख लो, ये हमारा पिज्जा वाला था ना, ये पिज्जा हाफ है, ये दूसरा भी पिज्जा हाफ है, ये पूरे का पूरा पिज्जा मैं ज्वाइन कर दूँ तो ऐसे आ जाएगा। ये वाला पार्ट्स ये रहा, ये वाला पार्ट्स यहाँ पे रहा, तो पूरे का पूरा बन गया एक वॉल, यानी कि पूरा बन गया, दोनों हाफ बन के। तो दो मुझे हाफ चाहिए, ठीक है। Then three by seven means three divides by seven, मैंने आपको बताया था ना, जो ये है ना लाइन, उसको क्या डिवाइड कहते हैं, 1 डिवाइड 6, ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसे भी, दोनों सेम ही है। 3 डिवाइड्स 2 यानी 3 डिवाइड 2, ठीक है। 4 blank make a whole number, कितने, 1 4, अब बताया था ना 4 है, ठीक है। हमारे पास क्या है, 4 है, तो कितने हमें चाहिए मेक अ होल नंबर, कितने चाहिए हमें 4 बनाने के लिए, 1 बाई फोर, वन बाई फोर कितने टाइम चाहिए, 4 बार। सिक्स प्लस टू हमने देखा था ना, 4 है तो यहाँ पे 4 टाइम्स लिखेंगे, नीचे डिनोमीटर में 4 आएगा, ऊपर 1 आएगा। तो ये चारों के चारों मिल के कैसे, जब भी डिनोमीटर सेम हो तो ऊपर चारों के चारों का क्या होता है, सम होता है, 1 प्लस 1 प्लस 1, ठीक है। 1 है तो 1 है, 1 है, 1 है, तो चारों का चारों का सम, सम क्या आएगा, 4 बाई 4 यानी कि 1, 4 से 4 डिवाइड कर दो, 4 1 जा 4, ठीक है। ये डिवाइड वाला है ना, ये सिंबल किसका है हमारा, डिवाइड वाला है, तो मैंने 4 से 4 डिवाइड करी, कर दिया, ठीक है। 4 1 जा 4, तो आंसर आया 1, तो 1 पूरा बनता है, ठीक है। 4 मेरा 1 फोर्थ लेके। नाउ पीछे देखो समिट अप, ठीक है, सम भी करना है। देखो यहाँ पे 2 पार्ट से एक में कलर है, तो नीचे 2, ऊपर एक में कलर, कितने पार्ट से, 4 पार्ट से और 2 में कलर है, 3 पार्ट से और एक में कलर है, कितने पार्ट से, 5 पार्ट से और एक में कलर है, ठीक है। नीचे टोटल पार्ट्स, ऊपर उसका colour. Then divide and shade, shade to the show part, ठीक है। 6 पार्ट कर दो, मैंने आपको स्केल लेके बताया था, ठीक है। स्केल लो, उसके नाप लेना है, क्या करना है, स्केल लेके उसका नाप ले लो, कितना है, जीरो से स्टार्ट किया मैंने, फोर्टी फाइव तक है, कितने हैं फोर्टी फाइव, ठीक है। फोर के बाद फाइव लाइन है तो कितनी हुई टोटल, फोर्टी फाइव हुई। कितने पार्ट्स करने हैं हमें, छः पार्ट, नीचे लिखा है ना उतने पार्ट हो गए, ठीक है। तो छः पार्ट्स हमें करने हैं, ठीक है। तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, ठीक है, जीरो थ्री हमारा बचा, तो, तो कितना आंसर आया सेवन। तो यानी क्या करना है हमें, हमें स्केल लेनी है और सेवन सेवन लाइन पे हमें क्या करना है, डॉट करना है। सेवन सेवन वन जा फोर्टीन, सेवन टू जा ट्वेंटी वन, लाइक दिस, ठीक है। और सेवन सिक्स पार्ट हो जाएगी हमारे, और दो में उसमें कलर कर दो। देन यहाँ पर देखो फोर में से दो पार्ट में कलर करना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने फोर पार्ट कर दिए इक्वली, उसमें दो में मैंने कलर कर दिया, ठीक है। और लास्ट वाला है उसमें क्या है, दो दो पार्ट से उसमें एक में कलर करना है, तो मैंने क्या किया यहाँ पे स्केल लेके पार्ट्स कर दिए, ठीक है। स्केल लेके मैंने पार्ट्स कर दिए, यहाँ पे बीच में एग्जैक्ट मैंने पार्ट कर दिया, ठीक है। मैंने यहाँ पर पेन से किया है क्योंकि आपको दिख, दिखेगा ना, इसीलिए आपको पेंसिल से ही करना है, उसमें कलर भी आपको अच्छे से करने हैं, ठीक है। आपको जो भी आपके फेवरेट कलर वो करने हैं। पेंसिल से इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि आपको दिखेगा नहीं, ठीक है, इसलिए मैंने आपको पेन से किया, लेकिन आपको पेंसिल से ही कंपलसरी करना है। यहाँ पे लाइन कर दो ड्रॉ, ठीक है, लाइन कर दी। यहाँ पे क्या करो, कलर कर दो। आपको लाइन नहीं करनी, यहाँ पे सभी जगह पे क्या करना है, कलर करना है, ठीक है। तो दो में से वन पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारा चैप्टर भी खत्म हो रहा है, ठीक है स्टूडेंट। चैप्टर यहाँ पे पूरा हमारा खत्म हो गया। आपको कहीं भी, भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, मैं आपको फिर से सिखा दूंगा। कोई भी दिक्कत हो तो मुझे बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको अगले वीडियो भी आपको तुरंत मिल सके, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा होमवर्क कंप्लीट कर लेना है, ठीक है।